ट्रेनिंग्स बहुत अच्छी मिली, इंडस्ट्री एनवायरनमेंट मेरे को सीखा। इंडिया की सबसे बड़ी इस्पात कंपनी है लक्ष्मी नारायण मित्तल की जी की कंपनी इस्पात इंडस्ट्री।
नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है फाइव ट्वेंटी फोर पर। और आज हम पहुंच चुके हैं Chaudhary Devilal government engineering college Panniwala Mota Sirsa. और आज हमारे साथ यहाँ पर जुड़ चुके हैं श्री पुनीत चावला सर जी, जो कि H O D electrical engineering है। मैं उनका तहे दिल से स्वागत करता हूँ और एक प्यारी सी बात के साथ हम शुरुआत करेंगे। मुश्किलों से भाग जाना आसान होता है, मुश्किलों से भाग जाना आसान होता है, हर पहलू जिंदगी का इम्तिहान होता है, हर पहलू जिंदगी का इम्तिहान होता है। डरने वालों को मिलती नहीं जिंदगी में कुछ भी, डरने वालों को मिलता नहीं जिंदगी में कुछ भी, लड़ने वालों के कदमों में जान होता है। तो इसी के साथ साथ मिसाल है हमारे सर, और इसी के साथ उनके इंट्रो सेशन के साथ हम शुरू करेंगे। तो मैं स्वागत करता हूँ सर का।
Thank you very much जी।
इसी के साथ
देखो जी, फैमिली तो नॉर्मल थी। पापा मेरे डिप्लोमा है electrical engineering में और उन्हीं से थोड़ी प्रेरणा मिली, उनके साथ जाया करता था काम पे, because वो कॉन्ट्रैक्टर हैं, इलेक्ट्रिकल कॉन्ट्रैक्टर है। तो हाउस वायरिंग के जब ठेके लेते थे पंजाब में, तो मैं उनके साथ, मेरा शौक था कि वो मेरे को लेके जाते थे, तो वहाँ से थोड़ा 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 चलने लग गया काम। जब टेंथ कंप्लीट हुई तो एग्ज़ाम दिए थे, तो एक गुरुजन मिले, श्री ओम प्रकाश कालड़ा जी, मैथ्स के वो लेक्चरर थे। तो उन्होंने गाइड किया कि तेरा ब्रिलियंस बहुत अच्छा है, तो तेरे को इंजीनियरिंग ऑप्ट करनी चाहिए। चलो ठीक है, इंजीनियरिंग ऑप्ट कर लेते हैं। तो हमने इंजीनियरिंग ऑप्ट कर लिया, सेशन शुरू कर लिया, कोचिंग शुरू हो गई, plus one plus two non medical की क्लासेस शुरू हो गई। उस टाइम पंजाब में डी ए वी कॉलेज मशहूर होते थे, तो मैंने डी ए वी कॉलेज अबोहर में एडमिशन ले लिया, प्लस वन प्लस टू कर ली। पापा को शुरू से इच्छा थी कि मैं electrical engineering करूँ, क्योंकि इसी फील्ड से जुड़े हुए थे, तो कहीं ना कहीं उनके मन में ये रहता था। मैं भी साथ जाता था पंजाब में पापा के साथ, तो वो एक दिल में कहीं ना कहीं अटैच कर गया कि इंजीनियरिंग करनी है, electrical engineering is a good field. तो वहाँ से फिर सफ़र शुरू हुआ और पंजाब में ही फिर मैंने बीटेक में एडमिशन ले लिया। बीटेक करने के बाद जैसे ही बीटेक कंप्लीट हुआ, कॉलेज से ही प्लेसमेंट हो गया और उसके बाद फिर आगे जॉब टीचिंग की तरफ आ गया। और फिर करते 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 आज एक अच्छा टीचर बनने की कोशिश करते हैं जी रोज़।
तो सर ने हमें बहुत अच्छी बात बताई कि सर एक बहुत नॉर्मल बैकग्राउंड से रहे और फिर भी उन्होंने इतने कम समय में इतने ऊंचे पद पर कार्यरत हो चुके हैं सर। और इसी के साथ अब हम सर के अगले पड़ाव पर पहुंचेंगे कि सर आपने बीटेक कौन से कॉलेज से करी और उसके बाद सर आपने कैसे कैसे अपनी स्टडीज़ को परस्यू करा, अपनी नॉलेज को कैसे अपडेट करते रहे, तो उसके बारे में चर्चा करें।
जैसा कि मैंने कहा कि प्लस टू तो मेरी डी ए वी कॉलेज अबोहर से है।
जी जी जी।
उसके बाद मेरे को मौका लगा कि मैंने इंजीनियरिंग में एडमिशन लेना है और पंजाब टेक्निकल यूनिवर्सिटी के टेस्ट हुआ करते थे टू थाउजेंड सन टू थाउजेंड की बात आई, सन दो हज़ार की।
जी
तो पापा को एक इंजीनियरिंग कॉलेज पसंद आ गया। हमारे पास पास में या अबोहर के तीस किलोमीटर पास में एक प्राइवेट कॉलेज है, मलोट नाम करके एक जगह है, वहाँ पे Guru Tegh Bahadur Khalsa Institute of Engineering and Technology है।
जी
तो वो ट्रस्ट का कॉलेज है, तो वहाँ प्राइवेट इंस्टीट्यूशन में electrical engineering के लिए पापा ने मन बना दिया।
जी
तो पापा विजिट करके आए, बोले मेरे को इंस्टीट्यूशन पसंद है, तू एडमिशन ले ले। मैं ठीक है जी, आप बोलते हैं, आप विजिट कराए हैं और देखा है तो अच्छा होगा, ले लेते हैं।
सही बात।
तो वहाँ से एडमिट हुआ। अच्छा, क्या हुआ कि जैसे मैंने अपने मैथ्स टीचर की बात करी है, ओम प्रकाश कलाड़ा जी, तो उन्होंने एक बात कही मेरे को जब मैं पढ़ता था प्लस वन प्लस टू में कि देख बेटा, या तो ये छः साल मेहनत कर ले तो सारी ज़िंदगी ऐश कर लियो, या ये छः साल ऐश कर ले सारी ज़िंदगी धक्के खाइयो।
जी जी जी
तो वो जो एक पॉइंट उन्होंने ट्रिगर मेरे को दिया, वो ट्रिगर मेरे को हमेशा याद रहता। तो वहाँ से चार साल अच्छे निकले, टीचर्स बहुत अच्छे मिले, गाइडेंस बहुत अच्छी मिली और ट्रेनिंग्स बहुत अच्छी मिली, इंडस्ट्री एनवायरनमेंट मेरे को सीखने को मिला, क्योंकि मैं इंडिया की सबसे बड़ी इस्पात कंपनी है लक्ष्मी नारायण मित्तल की जी की कंपनी इस्पात इंडस्ट्रीज मुंबई में, मैं वहाँ ट्रेनिंग करके आया। उसके बाद भेल इलेक्ट्रिकल की एक कंपनी है, भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड, हरिद्वार, वहाँ ट्रेनिंग किया मैंने। तो एजुकेशन अच्छी मिली, गुरु अच्छे मिले, लर्निंग अच्छी मिली और वहाँ से वो सीखने का जो जज्बा है वो आगे तक चलता आ रहा है।
बहुत खूब सर, बहुत खूब। इसके साथ सर ने हमें बताया, यहाँ पे मुझे बहुत अच्छी बात लगी कि छः साल या तो अभी मेहनत कर लो या ज़िंदगी भर आराम कर लो, या फिर छः साल अब मज़े ले लो और ज़िंदगी भर मेहनत कर लो। तो इसी के साथ यहाँ पे बहुत अच्छी अच्छी बातों के साथ हम आगे बढ़ते रहेंगे, कुछ पॉइंट आप सीखते रहें और बढ़ते रहेंगे यहाँ पर। तो इसी के साथ अगला पॉइंट रहेगा यहाँ पे सर के साथ कि सर आपने टीचिंग ही क्यों प्रोफेशन चुना? आप electrical engineering से करके आप किसी और सेक्टर में भी जा सकते थे, आप फॉरेन भी जा सकते थे, आप इतने अच्छे आपका बैकग्राउंड रहा, तो सर आपने why you have chosen a teaching as an profession?
ये एक तरीके से संजोग कह सकते हो।
Ji
संजोग कैसे, हम सब आप जैसे अभी सब यंग हैं और आप कोई नहीं चाहोगा कि टीचिंग में आएगा, तो मेरा भी वही संजोग था।
ji
मैं फ्रैंकली बताऊंगा, दो हज़ार चार में जब बीटेक हुई तो प्लेसमेंट हो चुका था, और पंजाब की number one company Trident towels में लुधियाना में मेरा बरनाला की उनके बरनाला में वो प्लांट है उनका, तो ट्राइडेंट में मेरा सिलेक्शन हो गया, कॉलेज ने मेरा सिलेक्शन कराया और हम आठ कैंडिडेट थे इंटरव्यू देने वाले, उसमें मेरा नंबर पड़ा।
ji
तो करियर शुरू हुआ। करियर को ज़्यादा इंडस्ट्री का लंबा चला नहीं और बीच में मेरे को ऑफर्स आते नहीं गवर्नमेंट टेस्ट की, जैसे Indian Navy, Indian Army, Indian Air Force. तो मेरा कहीं ना कहीं झुकाव वहाँ की तरफ भी रहा है, डिफेंस की तरफ भी रहा है। तो बीच में मेरे को जाना पड़ा, इंडियन एयरफोर्स का टेस्ट था, एस एस बी था, और मेरे को वाराणसी से कॉल थी, तो मैं छुट्टी लेके वहाँ चला गया। इन the mean time जब मैं वहाँ से एस एस बी करके वापस आया तो तब तक मेरी पोस्टिंग जो है किसी और से भर दी गई थी। Then I started my career with new, वो ऑफर तो जाली, तो I why should I start new. तो given so many interviews in the industries but does not succeed. तो पापा वही मोटिवेशन रहे हैं because electrical engineering का बैकग्राउंड रहा है, तो उन्होंने कहा तो अपनी ऑप्शन क्यों नहीं खोलता, मैं चाहता हूँ तो टीचिंग में जा। तो पहले तो मेरे को हिच लगा, लेकिन लेटर ऑन स्टेज मैंने इंटरव्यूज देने शुरू किए and luckily I got the selection as a contractual faculty in this institution. Same institution Chaudhary Devilal engineering college में पहली सिलेक्शन मेरी एज ए टीचर यहीं हुई, एज ए कॉन्ट्रेक्चुअल फैकल्टी, जिसको हम गेस्ट टीचर बोलते हैं। तो वहाँ से जर्नी की शुरुआत। तो it is a chance कि मैं टीचिंग में आया और ऑफर थी, खाली था, ऑफर भी मिली और स्टार्ट भी हो रहा था, गवर्नमेंट कॉलेज था। तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए मैंने पीछे नहीं हटा और मैंने अपॉर्चुनिटी को एक्सेप्ट किया और I started my career. उसके बाद फिर मैं इधर उधर नहीं गया।
तो सर आप कितने साल गेस्ट टीचर के पद पर रहे और उसके बाद कैसे मतलब आप एच ओ डी के लेवल तक पहुंचे सर?
मैं दो सेमेस्टर गेस्ट रहा हूँ यहाँ और दो हज़ार चार से दो हज़ार पाँच तक, और अगस्त दो हज़ार पाँच से दिसंबर दो हज़ार छह तक मैं एज ए कॉन्ट्रेक्चुअल फैकल्टी रहा एक पॉलिटेक्निक में, जहाँ से मैंने इंजीनियरिंग करी, उन्हीं का पॉलिटेक्निक था उसी सोसाइटी का, तो वहाँ काम किया।
जी।
और in the mean time because of the marks are goods in a B Tech, तो based on that I have applied for a government lecturer in this institution and I got the selection from the government luckily.
देखिए, ज़िंदगी में बहुत सारे पड़ाव आते रहते हैं और कुछ पड़ाव सर की ज़िंदगी में भी रहे होंगे, क्योंकि एक अच्छा पद पाना हर किसी के लिए मुमकिन नहीं है। उसके लिए आपको बहुत बड़े बड़े राहों से गुजरना पड़ता है, बहुत लोगों से, बहुत सोसाइटी के प्रेशर्स को झेलना पड़ता है। तो सर के साथ से हम कुछ कुछ सीखेंगे कि हम सोसाइटी के प्रेशर को हम कैसे टैकल करें एज ए स्टूडेंट। जैसे कि अभी बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं फाइनल ईयर करके निकल निकल रहे हैं सर, तो उन पर एक society pressure रहता है कि आप इस फील्ड में जाओ, आप इस फील्ड में जाओ, मतलब वो पजल रहता है। तो सर इस टाइप के society pressure को हम कैसे डील करें?
देखो, इन चीज़ों में दो चीज़ें आपके अंदर सबसे पहले होनी चाहिए। पहले आपको अपने खुद के प्रति ऑनेस्ट होना पड़ेगा।
कि आप करना क्या चाहते हैं। आपने जो नॉलेज गेन करी है, आपने जो चार साल लगाए हैं, इंजीनियरिंग पूरा करा है, वो आपके किस वैल्यू तक आपको साकार रूप में नज़र आती है कि मेरी ये एजुकेशन मैंने जो लेनी थी और मैं उसमें इतना उतर पाया, और जब मैं उसको उस फील्ड में उतर पाया हूँ और मैंने क्या अपनी ट्रेनिंग जो स्किल इम्प्रूव करी है, उसके हिसाब से आप अपना जो फील्ड है वो चूज़ करो। मेरा ये मानना है। अब जैसे मेरे को पता था कि मैं एक टीचर अच्छा हूँ, शुरू से ही, मतलब एक एजुकेशन पॉइंट ऑफ व्यू से मैं समझता था कि मैं अच्छा टीच कर सकता हूँ, शायद इसीलिए मैंने अपनी लाइन को चेंज किया ही नहीं उसके बाद, और मैं वो उसी को आगे बढ़ता गया। तो सबसे पहली चीज़ तो आपको अपने अंदर जो आपने गेन किया है ना, अपनी इंटरनल शक्ति जिसे पावर जिसे बोलते हैं, और आप जिसको अपना कह सकते हैं कि अंतरात्मा, सिक्स सेंस, आपको वो समझना पड़ेगा कि मैंने क्या गेन, अपने आप को अंडरस्टैंड करना पड़ेगा। दूसरी बड़ी बात क्या है कि आपके पास अपॉर्चुनिटीज क्या आ रही हैं और आप उसमें से किधर आगे जाना चाहते हो। आप क्विट, तो अपॉर्चुनिटीज हमेशा मिलती हैं, लेकिन अपॉर्चुनिटीज को क्विट करना और उसी अपॉर्चुनिटीज को एक्सेप्ट करना, कैसे एक्सेप्ट करना, मेरे को सैलरी मिल रही है यार ये बहुत कम सैलरी है, मैं नहीं जाना चाहता, और एक होता है नहीं मेरे को शुरुआत करनी है, वो दोनों में बड़ा फर्क है। अगर आप सैलरी को देख के क्विट करते रहोगे तो कभी भी जीवन की शुरुआत नहीं कर पाओगे, लेकिन जब आप सोचोगे कि मेरे को स्टार्ट ही करना है तो फिर उसके लिए सैलरी मैटर नहीं करती, उसके लिए एक्सपीरियंस मैटर करता। और वो जब आप स्टार्ट कर लेते हो तो इसका मतलब वो एक दिन होते ही आप ये मान के चलो कि आपका एक दिन एक्सपीरियंस हो चुका है। तो मैं अपने यंग जितने भी हैं उनको यही कहूँगा कि इन दिनों दोनों चीज़ों को ध्यान रखें, प्लस जो चीज़ें जीवन में हमारे पेरेंट्स ने हमें सिखाई हैं, जो मैं अक्सर बात करता हूँ अपनी लेक्चर्स में, इंटरेक्शंस में, कि स्टूडेंट हार्डवर्क, ऑनेस्टी और पंक्चुअलिटी विद डिसिप्लिन, इन चार चीज़ों को अपनी लाइफ में उतार के चलेगा during the studies and after the studies, immediate after the studies, जब वो स्टार्टिंग पीरियड है उनके जॉब के, उस दौरान जब इन चार पांच चीज़ों को ध्यान में रखेगा तो वो कभी भी मार नहीं खाएगा।
तो सर ने यहाँ पे बहुत अच्छी बात बताई हमें कि हम society pressure को कैसे झेलें। आप अपने जीवन में कुछ नियम बनाएं, सेट करें, गोल सेट करें और उन पे कार्यरत रहें, तो आप जल्दी सक्सेस की ओर बढ़ते रहेंगे। इसी के साथ सर, आपके जीवन में कोई ऐसा टर्निंग पॉइंट रहा हो कभी कि जिससे आपको लगा हो कि कोई आपकी जॉब सिचुएशन में रहा हो कि मुझे यहाँ से कुछ और शिफ्ट करना चाहिए, या आपके सर स्टडीज के टाइम पे, या आपके सर यंग एज में कुछ ऐसा रहा हो, एक आता है कि टाइम कि मतलब व्यक्ति सोचता है कि अब मैं यहाँ से निकल के कुछ और करने की करने का प्लानिंग करते हैं, ऐसा कोई आपका कोई टर्निंग पॉइंट आया हो?
नहीं, मैंने ऐसा नहीं सोचा, मैंने ऐसा कभी नहीं सोचा कि मेरे को यहाँ से क्विट करना है। उसका रीज़न क्या हुआ, शुरुआत हुई, जैसे मैंने आपको बताया कि मेरी पहली जॉब ही C D L S I T panniwala mota है। तो हम अक्सर अक्सर ही हम लोग ये बात करते हैं कि पहली जॉब आदमी को जीवन में हमेशा याद रहती है, ठीक है जी। तो जैसे आप यंग हैं, आप भी बात करते हैं कि पहला प्यार और पहली जॉब कभी नहीं छूटती, तो वैसे ही पहला प्यार और पहली जॉब कभी नहीं छूटती, वो लगाव नहीं छूटता। तो मेरी पहली जॉब यही थी, शुरुआत यहीं हुई, करियर यहीं शुरू हुआ, उसके बाद मैं सेट भी यहीं हुआ, जॉब भी यहीं लगी और एक स्टेबिलिटी भी मिली और गुरुजन का आशीर्वाद भी बहुत मिला, सिखाने वाले भी बहुत मिले अच्छे अच्छे लोग। उसमें आप टेक्निकल टीचर्स बोल सकते हो, मेरे हेड ऑफ the department बोल सकते हो, और हमारे उसके बाद जो अगले टीचर थे वो हो गए, ऑफिस में स्टाफ हो गया, प्रिंसिपल ऑफिस के स्टाफ हो गए, इन सब ने कहीं ना कहीं बहुत सारी चीज़ें सिखाई। तो कभी भी ऐसा फील नहीं हुआ कि मेरे को जॉब क्विट करनी चाहिए, क्योंकि जब आप अपनी जॉब से सेटिस्फाई नहीं होगे ना, तब तक आप मन आपका मन भागता रहेगा। और सबसे बड़ी चीज़ जो मैंने शुरुआत में करी है कि आप जब अपने आप को अंदर से नहीं टटोल लेते कि मेरे को किस फील्ड में जाता है जाना है, तब तक आप सेटिस्फाइड नहीं हो सकते। जब आपको यही मिल जाएगा कि मैंने जो शुरुआत करी है, मैंने जो पॉइंट पकड़ा है, मैंने जो रेस पकड़ी है या लाइन पकड़ी है, वो मैं ठीक चल रहा हूँ, तो ऑटोमेटिकली एक स्टेज पे आके आपको ये कभी नहीं फील होगा कि मेरे को क्विट करना चाहिए।
तो इसी के साथ सर आपने हर कोई दो लाइफ जीता है, एक तो सर बैचलर की लाइफ जीता है और एक सर एक फील्ड लाइफ जीता है। जो कि सर अभी हम बैचलर्स हैं और आप एक फील्ड लाइफ जी हैं, तो सर आपको कैसा एक्सपीरियंस रहा कि जब आप बैचलर टाइम में थे, कॉलेज लाइफ में थे और अब आप फील्ड लाइफ में हो? और सबसे अच्छी बात यह है कि सर बैचलर्स को ही ट्रीट कर रहे हैं डे बाय डे, तो सर आपको कैसा एक्सपीरियंस लगता है, मतलब सभी के मतलब बीच में हमारे रह के और अपने टाइम पे कैसा आपका एक्सपीरियंस होता था?
मैं इसमें एक चीज़ और ऐड करना चाहूँगा, और आज आपके माध्यम से मैं अपने दो दोस्तों को भी याद करना चाहूँगा, क्योंकि बैचलर लाइफ और आपके टाइम पढ़ते टाइम मेरा जो मानना है वो ये मानना है कि पढ़ाई के साथ साथ आपकी कंपनी वो मैटर करती है। और आज आपके माध्यम से मैं अपने दो दोस्त जो इस टाइम एक रिलायंस के मैनेजर हैं अशोक सेतिया जी, और दूसरे अभी ऑस्ट्रेलिया में हैं अमित नागपाल, उन दोनों को thank you कहना चाहूँगा, क्योंकि वो दो मेरे बहुत खास मित्र रहे हैं। और चार साल तीन साल मैं ये कहूँगा, क्योंकि डिप्लोमा करके आए थे, तो उन्होंने तीन साल पूरी दोस्ती की तरह ही निभाया। क्योंकि मुझे आज भी दिन याद आते हैं कि हम जब पढ़ते थे तो हम तीन थे, तो हमारे कॉलेज में उस टाइम फेमस, आप हम सबको याद है कि एक मूवी आई थी दिल चाहता है, वो तीन फ्रेंड्स की कहानी थी, तो हम भी तीन फ्रेंड्स थे। तो वो कहीं ना कहीं वो लोग सोचते थे कि यार ये तीन इकट्ठे रहते हैं और ये तीनों अपनी अपनी ब्रांच के टॉपर हैं, ये करते क्या है तीनों।
तो वो एक मोटिवेशन एक दूसरे से मिलता है और वो एक कंपनी है। अगर आपकी बैचलर्स लाइफ में कंपनी अच्छी नहीं है तो आप ग्रोथ नहीं कर पाओगे। और फील्ड लाइफ में अगर आपके सुपीरियर और सबॉर्डिनेट दोनों अच्छे नहीं हैं तो भी आप ग्रोथ नहीं कर पाओगे। सुपीरियर का भी अच्छा होना ज़रूरी है, आपके बॉस का अच्छा होना भी ज़रूरी है, और साथ साथ आपके सपोर्ट में लोग भी खड़े होने ज़रूरी हैं। और सबसे बड़ी चीज़ जो मैं मानता हूँ इन दोनों में, इन दोनों लाइफ को जीने की, प्लस क्या क्या आपको चीज़, अगर आप मतलब बैचलर लाइफ जीना चाहते हो और फील्ड लाइफ जीना चाहते हो, तो आपको जो अपने कलीग्स हैं उनके प्रति ऑनेस्ट होना पड़ेगा। अगर आप उनकी चीटिंग, उनके साथ खेल खेलोगे ना, फिर आप लाइफ का एंजॉय नहीं कर सकते। आपको ऑनेस्ट होना पड़ेगा। ये नहीं है कि काम मैंने कर लिया, होमवर्क मैंने कर लिया, असाइनमेंट मैंने कर ली और दोस्त मेरे से मांग रहा है तो उसको झूठ मार रहा हूँ मैंने नहीं किया, जबकि तुम करके बैठे हो। नहीं, you have to be honest, you have to be quick. हाँ भाई नहीं हो रहा, ले मैं तेरी मदद करता हूँ, मैंने कर लिया, ले भाई तू कर ले। तो ये ऑनेस्टी होना ज़रूरी है। उसी तरीके से फील्ड लाइफ में आने के बाद भी आपको अपने सबॉर्डिनेट का विश्वास और जो जूनियर, जो आपके सुपीरियर्स हैं उनका विश्वास आपको बनाना पड़ेगा, उनके ऊपर विश्वास रखना भी पड़ेगा और अपने काम से उनका विश्वास जीतना भी पड़ेगा। और जब ये दोनों चीज़ें आप ऑनेस्टी के साथ कर पाओगे तो आपको कभी भी तकलीफ नहीं आएगी, वो एक पिलर बन जाएंगे आपके।
सर यहाँ पे हमने सर से काफ़ी सारी उनके जीवन के बारे में चर्चा करी और अब हम थोड़ा सा सर का रुख मोड़ते हुए लेके चलते हैं कॉलेज के फाइनल ईयर की तरफ, जहाँ पे क्या होता है कि बच्चों को एक ट्रैक पकड़ना होता है, एक लाइफ की शुरुआत करनी होती है, एक कॉर्पोरेट वर्ल्ड में हमको आना होता है। तो सर इस टाइम एक फाइनल ईयर स्टूडेंट्स के लिए एक बहुत बड़ी टैकल सिचुएशन होती है कि वो किस तरीके से एक कॉलेज लाइफ से कॉर्पोरेट वर्ल्ड में एंटर करें, क्योंकि बहुत सारा सोसाइटी प्रेशर होता है, पेरेंट्स का एक प्रेशर होता है कि आपने अब इतनी पढ़ाई कर ली है, आप थोड़ा घर में सपोर्ट करें, जॉब आपके पास होनी चाहिए। और फिर शादी का भी एक रहता है एक डिलेमा इसमें कि अब जल्दी शादी जैसे करवा दो, बच्चे की बड़ा हो गया है। तो सर इस टाइम एक प्रेशर रहता है स्टूडेंट के ऊपर कि क्या करें। और अगर बहुत सारे बच्चे जैसे मैं कहूँ प्लेसमेंट भी ले लेते हैं, उन पर भी एक प्रेशर रहता है कि काफ़ी दूर दूर वो चले जाते हैं। तो सर उस टाइम पे बच्चों को किस तरह से हैंडल करना चाहिए उस प्रेशर को, किस तरह से वो उस टाइम डील करें, ये सब किस तरीके से करें?
देखो जी, ऐसा है कि इस मामले में मैं फ्रैंकली, मैंने पहले भी ये बात आपको पॉइंट दो ही रखे हैं। वो दो पॉइंट क्या रखे हैं कि पहले अपने इंटरनल स्ट्रक्चर को, इंटरनल थॉट्स को आपको पहचानना पड़ेगा कि मैं किस फील्ड में स्ट्रांग हूँ, ठीक है। दूसरा, उसके रिलेटेड जितनी आपको अपॉर्चुनिटीज मिल रही हैं उनमें से बेस्ट सूटेड अपॉर्चुनिटी ये देखते हुए कि मैंने शुरुआत करनी है, रेदर देन कि ये सोचते हुए कि मैंने पैकेज क्या है, आप एक शुरुआत की तरफ बढ़े। क्योंकि जो कॉर्पोरेट वर्ल्ड है ना वो बहुत बड़ा है, और आज हम बैठ के हमें कोई कंपनी ऐसी है जो हमें ये लग रही है कि बहुत छोटी सी कंपनी है, क्या यार सोनीपत की कंपनी है, क्या यार बठिंडा में कंपनी है, हम उनका नाम सुन के कहते सर नहीं जाना। लेकिन जब हम उस कंपनी के अंदर एंटर करते हैं तो हमें ये पता लगता है कि वो वो कंपनी तो डेढ़ डेढ़ करोड़ के प्रोजेक्ट ले रही है। तो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को छोटा नहीं आंकना चाहिए, वो क्या काम कर रहा है वो उसको पता है, हम बाहर रह के उसका आंकलन नहीं कर सकते। तो मेरा ये मानना है कि you have to first prepare yourself according to the knowledge you have gain, according to the skill you have gain in these four years, और उसके हिसाब से अपनी एक फील्ड को और गोल को सेट करते हुए which train you will found, which opportunity you will get, आप उस अपॉर्चुनिटी को पकड़ें। और जीवन में जब आप एक बार एंटर कर जाएं जॉब में, तो जितने भी काम करने की आपको अपॉर्चुनिटीज मिल रही हैं उसको कभी छोड़े नहीं। आप कभी भी ये मत कहें कि जी सर ये तो मेरी फील्ड का काम ही नहीं है, मैं नहीं करता। क्योंकि अगर आपका बॉस आपको ये बोलता है ना कि फोटोस्टेट भी करनी है, ये करके ला, तो करनी चाहिए। क्यों करनी चाहिए कि फोटोस्टेट की मशीन पे कागज कैसे रखा जाएगा वो भी हम बच्चों को नहीं सीख पाते, लेकिन इंडस्ट्रियल एस्पेक्ट में जाके बहुत सारी चीज़ें हमें सीखने को मिलती है। टेंडर, कोटेशन, परचेज, साइट पर जाके काम करना, लोगों से काम करवाना, खुद को प्रिपेयर करना कि मैंने सुबह जाके क्या काम करवाना है, पूरे दिन की डिसिप्लिन लाइफ को जीना। तो अपॉर्चुनिटीज ही अपॉर्चुनिटीज हैं, और किसी भी अपॉर्चुनिटी को जब आप नहीं छोड़ेंगे तो आप कभी भी बैक फुट पे नहीं आएंगे, हमेशा फ्रंट फुट पर आके चलेंगे।
तो यहाँ पे सर ने हमें बताया कि कैसे हम प्रेशर को, सोसाइटी के प्रेशर को कैसे टैकल करें आफ्टर बीटेक और आफ्टर your college life. तो सर अंत में चलते हुए मैं आप ही से अब रखूँगा बात को कि सर आप अपने बारे में, कॉलेज संस्था के बारे में कुछ बताना चाहें, या सर अंत में आप एक प्यारी सी बात जरूर बताएं हमें, जिसकी दो लाइन में, ताकि बच्चे अपने आप को बहुत ज़्यादा फील करें कि हाँ।
देखो, हमारे इंस्टीट्यूशन को खुले हुए सत्रह साल के करीब हो गए हैं, सत्रह अठारह साल हो गए हैं। दो हज़ार तीन का इंस्टीट्यूशन है। सरकार ने बड़ी तवज्जो से, बड़ी शौक से इस इंस्टीट्यूशन को बनाया, खड़ा किया, पैसे लगाए, बहुत सुंदर सुंदर बिल्डिंग बनाई, और धीरे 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 सरकार ने इसके ऊपर बहुत सारा पैसा लगाया। हम जैसे लोगों को रोज़गार दिया है, बहुत सारे लोग यहाँ रोज़गार कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, फैमिलीज बड़ी हैं उनकी, ठीक है जी। और मैं ये चाहता हूँ कि हम सब मिलके इस इंस्टीट्यूशन को बढ़ाएं। आप लोग जो अभी निकलेंगे फाइनल ईयर बैच, एक अच्छे डेडिकेटेड वे से अपनी जॉब्स को करें, ताकि कल को वहाँ की इंडस्ट्रीज़ वाले भी ये कहें कि भैया उस इंस्टीट्यूशन से पढ़ के आया, वाकई बहुत अच्छा इंस्टीट्यूशन है। तो हमें सबको मिलके काम करना है, क्योंकि एक प्रीमियर इंस्टीट्यूशन है, बहुत अच्छा और पुराना इंस्टीट्यूशन है। बहुत सारी चीज़ें इस इंस्टीट्यूशन ने इस सोसाइटी को दी हैं in the form of various post के जो बंदे हैं, लाइक एस डी ओ, एक्सियंस, बहुत अच्छी अच्छी जगहों पे लोग हैं जो काम कर रहे हैं in various departments of government, semi government and private organisations. और इंडस्ट्रीज से हमारा बहुत अच्छा तालमेल है, रहा है और आगे भी चलेगा। और अभी भी हम कोशिश करते हैं कि रहे, क्योंकि बहुत सारे हमारे पार्टनर्स हैं, इंडस्ट्रियल पार्टनर्स हैं जो हमारे साथ सदा जुड़े रहते हैं। तो हम सबको मिलके इस इस इंस्टीट्यूशन के लिए काम करना है। और मैं जो नए बच्चे हैं उनको आश्वस्त करता हूँ कि यहाँ वो आएंगे तो डेफिनेटली उनको एक स्टेबल करियर दे के भेजेंगे। ऐसा नहीं है कि वो कैरियर उनका डावाडोल करता होगा कि आगे चार साल बाद हम जाएं तो जाएं कहाँ। वो एक तरीके से इस तरीके से प्लान होके जाएंगे कि ये लाइन हमारी फिक्स है, हमें इस लाइन में जाना ही जाना है। तो सबसे पहले आने के लिए उनको ये प्रिपेयर होना पड़ेगा कि हमें करना क्या है। जब तक वो ये डिसाइड नहीं कर पाएंगे ना जी हमें करना क्या है, तब तक हम लाइफ में कभी नहीं आगे बढ़ सकते। पहले ये डिसाइड कीजिए कि हमारा गोल क्या है। जब तक हम उसको सेट नहीं करेंगे उसके रिलेटेड हमें अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी। गोल तक सीधा नहीं पहुंचेंगे, अपॉर्चुनिटीज ले लेके पहुंचेंगे। जैसे फुटबॉल में अपॉर्चुनिटी मिलती है, बॉल मिलेगी तो बॉल पे गोल करोगे, बॉल ही नहीं आने दोगे तो कैसे गोल करोगे। तो पहले फुटबॉल को अपनी तरफ तो आने दो, अपॉर्चुनिटीज तो टीम में क्रिएट करो। तो हमें हमेशा एक टीम की तरह ही काम करना और टीम ही जीतती है।
सर ने बहुत अच्छी बात कही यहाँ पे कि टीम, अगर हम टीम की तरह मिलकर कार्य करेंगे तो अवश्य जीतेंगे। और मैं बता दूं, इस संस्था से काफ़ी बड़े बड़े इनाम भी बच्चों ने स्पोर्ट्स के माध्यम से जीते हैं और काफ़ी सारे पोस्ट पे भी गए हैं। अभी रिसेंटली हमारे एक सर, नाम तो मुझे उनका ध्यान नहीं है, अभी I P S की पोस्ट पे भी नियुक्त हुए हैं और विजयवर्धन सर हैं वो, उन्होंने काफ़ी मेहनत करी, इस कॉलेज से काफ़ी जानकारी प्राप्त करी और उसके बाद उस जानकारी को एकजुट जुटाकर वो I P S की पोस्ट पर पहुंच गए हैं।
विजयवर्धन सारस्वत।
तो देखिए, तो जीवन के बढ़ाव है, जिस तरह आप मेहनत करेंगे उस तरह बढ़ते रहेंगे, नहीं मेहनत करेंगे तो फिर आप चाहे संस्था को कुछ भी कहें, चाहे आप, वो तो दोष कहीं ना कहीं आप ही का रहता है। तो इसी के साथ मैं सर का धन्यवाद करूंगा और सर से अंत में दो लाइन चाहूँगा कि वो शायरी के तौर पे या एक मोटिवेशनल कोट के तौर पे रखेंगे। उसी के साथ हम आज का कार्यक्रम समापन की ओर लेके जाएंगे। कोई सर आपके विचार से सर कोई दो लाइन।
विचार तो आपको मैंने शुरू में ही बताया है कि अगर आप इन छः सालों में मेहनत करें तो लाइफ भर ऐश करेंगे, ठीक है जी। क्योंकि ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है कि छः साल मेहनत की हुई ज़िंदगी भर आपको आराम देगी और छः साल की करा हुआ आराम ज़िंदगी भर आपको कष्ट देगा।
तो इसलिए आप मेहनत करें।
तो इसी के साथ हम समाप्ति की ओर चलते हैं। मैं दो शब्द रखूंगा यहाँ पर। गुरु केवल वो नहीं जो हमें पढ़ाते हैं, गुरु केवल वो नहीं जो हमें पढ़ाते हैं, गुरु वो है जिनसे हम प्रतिदिन कुछ ना कुछ सीखते हैं, गुरु वो है जिनसे हम प्रतिदिन कुछ ना कुछ सीखते हैं। इसी के साथ मैं सर का धन्यवाद करूंगा कि सर हमारे panel से जुड़े।
Thank you, शुक्रिया।
इसी के साथ धन्यवाद करता हूँ आप फाइव ट्वेंटी फोर परिवार से जुड़े। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।